तकलीव वो है आपको कोई नमस्कार नहीं कर रहा है तकलीव वो है आपको कम्प्लिट करें कोई किसी को नमस्कार नहीं कर रहा है कोई किसी को देख नहीं रहा है जो अगनीबीर वाली नौकरी है सवापती मौदया कोई भी नौजमान जो फौज के लिए त्यारी करता है वो कभी स्विकार नहीं कर सकता जब पहली बार ये स्कीम आई थी अगनी बीर उस समय बड़े बड़े उद्योग पतियों से ट्वीट कराये गया था ये अगनी बीर से अच्छी कोई योजना नहीं है इनको हम नौकरी दे देंगे हम अपने आ रख लेंगे और शायद सरकार में बैठे लोगों को ये बात याद होगी क्योंकि सरकार खुज स्विकार करती है इस केम ठीक नहीं है तभी वो अपनी अपनी सरकारों से कह रहे हैं कि अगनी बीर वाले जो लौट करके आएंगे उन्हें कोटा दीजिए आप नौकरी दीजिए सवाबपती महोदया सवाबपती महोदया मैं बैठ जाता हूँ आप खड़े हो करे कह दिए अग्री वेवस्ता अची है तो हिमाचर प्रदेश से जिसने पहला परमवीर चक्रवजेता मेजर सोवनाथ शर्मा दिये कारगिल के युद में सबसे ज़्यादा शहीद होने वाले हिमाचर प्रदेश के वीर नौजवान थे चार परमवीर चक्रवजेता हुए उसमें से दो कैप्टन विक्रम बत्रा और सुबधार संजे कुमार हिमाचर प्रदेश से हुए और मैं कहता हूँ जी हाँ जो लंबे समय से मांग थी वान रेंग वान पेंचन की किसी सरकार ने पूरी नी की वो नरेंदर मोती जी की सरकार ने यहां पर पूरी की है और मैं एक बात और कहता हूँ अखिलेश यादवजी सुने अगनी वीर में 100% इंप्लाइमेंट की गरंटी है और रहेगी सवापती मोदेया जो मेंने बहुत छोटा सवाल पूछा था मैं दूसरी बात कहता हूँ अगर ये बात ये आप कह रहे हो चैल जानते हैं आप कहा है चेहल जानते हैं आप कहा हैं तभी गईओ समुल में मैं खुद मिलीडी स्कूल का पढ़ा हूँ और अप रम इचक्री की बात करें तो हम भी तौम नाम गिना सकते हैं यह सबाब पति महुद्या जी जी मैं आपके सामने कहना जाता हूँ यह तो केवर मिल्टी स्कूल गए है मैं आज भी टरिकोलर आर्मी के 124 सिक रेजिमेंट में कैप्टन के रांग पर अपनी सेभाई दे रहा हूँ माने निया सदसे से मैं आगरा पर रही है और आपका समझे बुदा होगा है मैं इसलिए नहीं कहारा मैं क्या बात कहना चाहता हूँ शायद मंतिर जी नहीं रहे इसलिए तकली परिशानी जाता है और आप अरे हमारा दर्द नहीं समझोगे हम आपका दर्द चेहरे से पढ़ते हैं आजा दर्द में बताता हूँ माने ये सदसे से मैं आगरा कर रही हूँ सभापती मौदया दर्द में बताता हूँ कोई किसी को नमस्कार नहीं कर रहा है कोई किसी को देख नहीं रहा है और जो अपने आपको बहुत ताकतवर कहते थे अपने आपको जिसने हराया उसको नहीं हटा पा रहे हैं अब बात समझ में नहीं आई ना जिसने हराया उसको नहीं हटा पा रहे हैं और अगर सभापती महोड़ा अगनी बीर व्रबस्ता समाजवादी लोग सुईकारी नहीं कर सकते हैं आप अभी चाट्या रहे हैं साल दो साल ये चलने वाली सरकार नहीं है गिरने वाली सरकार याद रखना और देखिए आप क्यों समझ रहे हो साइकल हमारा चुनाव चिनने साइकली आपको सरकार चल वारी है जिस दिन साइकल हट गई आप कहां बैठे मिलोगे और दूसरे हमारे साथी हैं जो हमें लेकर के यहां लाए थे मारे निया सबसे में आगरा कर रही हूं हम यहां चले करिए सभापती महोड़ा दो तीन बाते कहता हूं यूपी को लेकर के मैं मांग करता हूं सभापती महोड़ा चम्मल एक्सप्रेस बनना चाहिए क्योंकि देश का सबसे बड़ा एक्सप्रेस वे जो एक लाग करोड़ का बना है वो दिल्ली मुंबईस है और यूपी को क्यों नहीं चोड़ रहे हैं गंगा को लेकर के सब चिंतित हैं गंगा की सफाई अभी नहीं हुई है जो बजट गया पता नहीं कहां चला गया किसी को नहीं पता जैसे पानी बहा वैसे ही बजट भी चला गया दुखसरा क्योंकि मंत्री जी बैठे हैं वो जानते होंगे मंत्री जी कि देश की सबसे जाने में बहुत टाइम लगता है, बहुत जगह से पर्मिशन्स लेनी पड़ती है, हम लोगों पर्मिशन्स नहीं मिलीं, और क्योंकि वो प्रोजेक्ट अच्छा है, एस्याटिक लाइन्स की ब्रीडिंग शुरू हो गई वहाँ पर, ये सरकार इसलिए ने शुरू करना चाह शेर आया था कि कोई और आया था वो कहानी में नहीं पड़ूगा यहाँ पर, फिर मैं बोल दूँगा तो फिर कहोगे क्या बोल दिया मैंने, इसलिए मत बुलवाईए तो यह अच्छा है, कुछ तो रिश्टे बने रहें, कुछ मत बुलवाईए मुझसे, सभापती मौद अखे, उसको शुरू नहीं होने दे रहें, मुझे उमीद है कि उसको शुरू कर बादेंगे आप, और आखरी में मैं कहता हूँ, चलते चलते आप, दो लाइने कहता हूँ, बुनियाद को नकार कर जो इमारतें उठाएंगे, हम भी देखते हैं वो किस मंजिल तक जाएंग हाला कि अयुद्या को मैंने कहा, हम काम नहीं रोक रहे हैं, लेकिन सवा पविती महुद्या मैं कहना चाहता हूँ, इन लोगों का कौन टाउन प्लैनर है, कौन आर्किटेट है मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन जब सरकार से चले जाएंगे, तो विश्व की सबसे बढ़िया डितानेगरी होगी, मानि मैं सहथ से, मान दी आर्कियों को, इस से बड़ा सम्मान हूँ, और कोई नहीं रसमता。